हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है हिना और स्वागत है आपका आपके अपने चैनल VEGGIE VYANJAN में। आज हम बनाने जा रहे हैं ये 100% whole wheat flour bread. ये मैदे जितनी सॉफ्ट तो नहीं है दोस्तों, पर सही में बहुत ज़्यादा हेल्दी है। चलो मिलके बनाते हैं। सबसे हम पहले हमने लिया है 500 ग्राम्स Whole wheat flour. उसके बाद हम उसमें डालेंगे दो tablespoon milk flour milk powder. उसके अलावा चाहिए हमें चीनी और थोड़ा सा हम लेंगे स्वाद अनुसार नमक। यहाँ मैंने वन टीस्पून नमक डाला है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। जब सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो जाएँगे उसके बाद हम इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच इंस्टेंट ईस्ट। instant यीस्ट डालने के बाद हम फिर से एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसका आटा गूंदना स्टार्ट करेंगे। यहाँ मैंने 400 सौ एम एल पानी लिया है। पानी एकदम गर्म होना चाहिए या वार्म होना चाहिए। पानी डिपेंड करता है आपके आटे की क्वालिटी के साथ, तो आप थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालिएगा। 350 एम एल से 400 एम एल जितना पानी लग जाता है। एक बार जब आटा इकट्ठा हो जाएगा उसके बाद हम इसे ढक के 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद 15 मिनट बाद आप देखिएगा आटा जो है हमारा रेस्ट करने के बाद किस तरह से इसमें जो है ग्लूटेन एक्टिवेट होना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑलिव ऑयल और फिर हम इस आटे को नीड करना स्टार्ट करेंगे। आटा हमें कम से कम 10 मिनट तक गूंथना है ताकि इसके अंदर जो ग्लूटेन है वो एक्टिवेट हो जाए, क्योंकि नॉर्मल मैदा है और आटा है उसमें बहुत फ़र्क होता है, ग्लूटेन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। हमें आटे को तब तक नीड करना है जब तक वो एकदम सॉफ्ट ना हो जाए और स्मूथ ना हो। अगर आपको आटा थोड़ा हाथ पे चिपकेगा तो आप थोड़ा सा तेल ले लीजिएगा और फिर उसे नीड करना स्टार्ट कर दीजिएगा। देखिए इस तरह से हमें एकदम एक स्मूथ और सॉफ्ट डो चाहिए ताकि जब हम ब्रेड बनाएं तो हमारी ब्रेड अच्छे से बन के आए। जब आटा अच्छे से नीड हो जाएगा उसके बाद हम एक बड़े से बोल को ग्रीस कर लेंगे और उसमें इस आटे को रख देंगे कम से कम एक घंटे के लिए, या फिर जब तक इसका साइज़ डबल नहीं हो जाता तब तक के लिए, ताकि हमारी जो ईस्ट डली हुई है वो एक्टिवेट हो जाए। देखिए हमारी ईस्ट कितनी अच्छी तरह से राइज हो गया है। अब हम इस आटे को खोलेंगे और फिर हम इसे एक बार पंच कर लेंगे और फिर वापस से इसे नीड करना स्टार्ट करेंगे। नीट करने के बाद हम क्या करेंगे, एक फ्लावर फ्लोर पे थोड़ा सा आटा डस्ट कर लेंगे और उस पे हम ये हमारा जो गूंदा हुआ डो है वो निकाल लेंगे और उसे एक बार थोड़ी देर के लिए नीट कर लेंगे। अगर आपको ज़्यादा फ्लावर की ज़रूरत नहीं है तो आप उसे हटा सकते हैं। थोड़े ही फ्लावर में इस आटे को रोल कर लीजिएगा एक बार एक सिलेंडर में, और फिर हम इसे तीन हिस्सों में काट लेंगे, क्योंकि हम इसमें तीन रोल्स बना के फिर ब्रेड में डालेंगे। आप चाहे तो एक ही पार्ट में इस रोल को, सिलेंडर को इस तरह, जिस तरह मैं आपको फोल्ड करना बता रही हूँ, इस तरह सिंगल पार्ट में भी आप इसको फोल्ड करके और टिन में डाल सकते हैं। इस तरह हम उसे पहले थोड़ा फ्लैटन कर लेंगे।
उसके बाद इस प्रोसेस से हम उसे फोल्ड करेंगे। पहले हम आधा इस तरह फोल्ड करेंगे और दूसरा हिस्सा उधर फोल्ड करके और इसे पिंच करके अच्छे से सील कर लेंगे। उसके बाद फिर हम इस तरह फिर से इसे रोल करके और फिर अच्छे से जितने भी ओपन एजेस हैं उनको सील कर लेंगे। मैंने इसी तरह बाकी तीनों हिस्सों को भी अच्छे से सील कर लिया है और रोल करके तैयार कर लिया है। सेम प्रोसेस से आप चाहें तो सिंगल भी कर सकते हैं। अब हम ब्रेड टिन लेंगे और उसे ग्रीस करके उसमें इन रोल्स को सेट कर लेंगे और फिर हाथों की सहायता से प्रेशर देके इसको अच्छे से दबा दबा के सेट कर लेंगे इस टिन में। अब हम क्या करेंगे कि अब हम इसको कवर करके क्लिंग रैप से और रेस्ट करने के लिए रख देंगे। देखिए रेस्ट करने के बाद इसका साइज़ थोड़ा डबल हो गया है, आधा घंटा इसका रेस्ट करने के बाद। अब हम लेंगे शुगर और मिल्क का मिक्सचर और इसको हम इसके ऊपर ब्रश कर लेंगे और फिर हम इसे 200 डिग्रीज पे 20 मिनट के लिए बेक कर लेंगे। बेक करने के बाद इसे एक बार बटर से हम ग्रीस कर लेंगे, फिर से ब्रश कर लेंगे। मेरा जो बेकिंग टेम्परेचर होने के बाद भी मेरे को इसका कलर अच्छा नहीं लग रहा था, तो फिर मैंने इसको एक बार ब्रश करके दो मिनट के लिए फिर से 200 डिग्रीज पे बेक किया है, पर सिर्फ ऊपर की रॉड चालू रखी थी। तो देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है और अब आपकी ब्रेड तैयार है। पर आप इसे हाथों हाथ मत स्लाइस कीजिएगा, पहले थोड़ी देर इसको रेस्ट करने दीजिएगा ताकि ये ठंडी हो जाए। और देखिए हमारी जो आटे की ब्रेड है वो बनके तैयार है। इतनी सॉफ्ट नहीं होती है दोस्तों जितनी नॉर्मली मैदे की ब्रेड होती है, क्योंकि ये 100% Whole wheat flour से बनी है। पर ये टेस्टी बहुत है। देखिए सॉफ्ट तो है ये थोड़ी, पर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनी है। और आपकी यमी यमी ब्रेड जो है, जो 100% हेल्दी ब्रेड है, वो बनके तैयार है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। आपको मेन इसमें ध्यान रखना है कि आपको इसको कम से कम 10 मिनट तक गूंथना है। चलो, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.